नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे हत्था जोड़ा, जिसे तांत्रिक विधि में भी जो तांत्रिक लोग हैं वो भी घर में तंत्र विद्या के लिए बहुत उपयोगी मानते हैं और आयुर्वेदिक दृष्टि से भी यह वनस्पति बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो आइए ज़रा हम आपको दिखाएंगे ये कहाँ मिलता है, किस तरह का पौधा होता है। तो ये हमारे वैद्य जी है, इन दिनों मैं नेपाल में आया हूँ और इनका यह जो मकान है आप देख पा रहे होंगे, बहुत प्राचीन विधि से बना हुआ मकान है और किसान है और इनके पास कई सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ उपलब्ध है। हम इनके पास गए थे इसीलिए क्योंकि हमें आयुर्वेद सीखना था, जड़ी बूटियों की पहचान करनी थी। तो ये जो है ये हमें दिखा रहे हत्था जोड़ा दिखता कैसा है। एक्चुअली इस वनस्पति को नेपाल में कालो निगुरो इस शब्द से संबोधन करते हैं, हम लोग इसे हत्था जोड़ा कह के जानते हैं। ये देखिए ज़रा, यह वनस्पति, इसको उखाड़ना कोई बड़ी समस्या नहीं, आसानी से आ जाता है। ये जंगलों के जंगलों में ये पाए जाते हैं, जहाँ पर ये लगते हैं वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इसके लोग इसके जो पत्ते हैं जब कोमल अवस्था में रहता है तो इसके सब्जी बना के खाते हैं। तांत्रिक दृष्टि में इसके बहुत सारे महत्व बेशक है, लेकिन आयुर्वेदिक दृष्टि में भी इस हत्था जोड़ा का बहुत अच्छा महत्व है। रक्त प्रसादक और रक्त शोधक के रूप में इस वनस्पति को देखा जाता है। प्रोस्टेट ग्लैंड में इस वनस्पति का बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट देखा गया है। विशेष करके स्त्रियों में होने वाली जो भी रजस्वला से संबंधित जितने भी जो विकार है, ए टू जेड जो विकार जो रजस्वला से संबंधित, बच्चा ना होना या रजस्वला जल्दी होना या बंद हो जाना, आ, बहुत ज़्यादा क्लॉटिंग के साथ होना, लेडीज के फेस में जो दाने जो फुंसियाँ होना वो भी रजस्वला की वजह से होता है। जो ब्लैकनेस की जो प्रॉब्लम है वो भी रजस्वला के डिसबैलेंस की वजह से होता है। तो वो तमाम समस्या जहाँ लेडीज़ के रजस्वला से संबंधित किसी भी और अनेक जो विकार है उन सभी समस्याओं में ये मेडिसिन उनको खुशी खुशी दिया जा सकता है। किसी दूसरे आयुर्वेदिक औषधि को इसमें मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये जो इसके जड़ है, छोटा सा जड़ को चंदन जैसे रगड़ करके इसको चटाना होता है। कुछ ही दिनों के बाद जो लेडीज है उनके रक्त प्रशोधन होने के बाद उसके शरीर में जो रजस, जो पीरियड का जो टाइम टेबल है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, सही समय में रजस्वला होना शुरू होता है और बच्चे न ठहरने वाली जो जितने भी जो परिस्थितियाँ हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। यानी कि ओवरऑल कुल मिलाकर के वैजी हमें इसी बातों को इंगित कर रहे थे, निर्देश कर रहे थे कि बेटा यह कुछ ज़्यादा आप लेके जाओ और कभी भी कोई भी लेडीज आए, किसी भी रोगी लेडीज आए, कोई भी रोग से संबंधित हो, उनको आप ये जड़ जरूर देना, क्योंकि लेडीज़ के लिए लगा लो कि ये वरदान है। और पुरुष में भी अगर प्रोस्टेट ग्लैंड में अगर कोई प्रॉब्लम दिखे तो उन्हें भी आप हंस के यह जड़ दे दो थोड़ा सा, तो ज़रूर उनको बेनिफिट होगा। ऐसा कह करके काफ़ी हंसमुख वैजी है ये, तो उनको जितना नॉलेज था इस विषय के प्रति। वैसे हम लोग तो यहाँ जड़ी बूटी कलेक्शन करने और नवीन जड़ी बूटियों के बारे में जिज्ञासा और जानकारी प्राप्त करने के लिए आए थे, तो इनके घर में रह कर के हमने तीन चार जड़ी बूटियों को कलेक्शन किया है। और ये देखिए ज़रा इनका बहुत सुंदर इको फ्रेंडली मकान, यहाँ जानवर है यानी गाय है, भैंस है। गाय बिल्कुल देसी है और इसके जो दूध इतना स्वादिष्ट था मैं आपको बता नहीं सकता। और ग्रामीण लोग हैं, बहुत अधिक पढ़े लिखे भी नहीं है। आयुर्वेदिक जो बातें हैं उसके विषय में भी ग्रंथोक्त जो बातें इन्हें उसको उसके बारे में तो नहीं मालूम, लेकिन जितने जड़ी बूटियाँ इन्होंने इनको जो चीज़ें इनको बताया गया होगा गुरुओं के माध्यम के माध्यम से, तो उसके बारे में इनको नॉलेज है। और यही स्त्री रोग से संबंधित जो समस्याएं हैं, ऐसे रोगी इनके पास आते रहे, लेडीज जिनको बच्चा नहीं हो रहा है, है ना, जिनके मासिक धर्म सही तरीक़ा से नहीं हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, आ रहा है, तो ऐसे तमाम समस्या से ग्रसित जो लेडीज है वो इनके पास आते रहे। क्योंकि हम तो इनके जस्ट नज़दीक में हम जड़ी बूटी कलेक्शन करने के चक्कर में हम गए थे, तो लगे हाथों चलो हमें जिज्ञासा हुई कि भाई इनके पास जाए और कुछ चीज़ें सीख ले, कुछ जड़ी बूटियों की जानकारी ले, तो इसी हिसाब से हम आए। देखिए ज़रा यहाँ से हम लोगों ने ये तीन चार जड़ी बूटियाँ हमने कलेक्शन किया है। एक तो ये हत्था जोड़ा हमने इतना, देखिए ज़रा आप देख पा रहे होंगे, इतना हत्था जोड़ा हमने यहाँ से कलेक्शन किया। और कुछ दूसरे जड़ी बूटी जो उसके सामने आप देख पा रहे होंगे, ये रहा हत्था जोड़ा, आप इसको ध्यान से देखिएगा, आपके आसपास में मिले तो आप इसे ज़रूर कलेक्शन कर लीजिएगा। इसको लाल कपड़े में बांध करके आपके घर के बिल्कुल द्वार में ऊपर की ओर अगर आप रखते हो तो ऐसी मान्यता है कि घर में लक्ष्मी की अभिवृद्धि होती है, ऐसी भी मान्यताएं हैं। घर की जो अशुद्धियां हैं, जो अशुभता है, वो नष्ट होता है। ये एक भिन्न जड़ी बूटी है, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था। और एपिलेप्सी के जो रोगी उनके लिए नसवार के रूप में वो जो मोटा सा लकड़ी वो है, और ये कचनार का छाल है, इसको हमने निकाले थे और इसको सुखाया था। कचनार का छाल बहुत अच्छा है, कचनार का छाल भी रक्त शोधक है, ये स्किन डिजीज़ में बहुत अच्छा काम करता है। मैं कई बार इसको लेके जा चुका हूँ और जिनको मैंने दिया है वो दोबारा इसके मांग करते, लेकिन चूँकि ये नेपाल में मिलता है और इधर इंडिया में जितने भी कचनार मैंने देखा वो सारे सफ़ेद छाल वाले, हालांकि आयुर्वेदिक ग्रंथों में उसी कचनार के बारे में जिक्र होता है, लेकिन मैंने जब भी कभी इस लाल कचनार का मैंने प्रयोग किया और विशेष करके नेपाल में मिलने वाले इस कचनार का, तो मुझे इसका कुछ अधिक बेनिफिट मुझे तब तब मुझे देखने को मिला। तो अभी जो लकड़ी उन्होंने उठाए थे वो लकड़ी नसवार के लिए बहुत अच्छा है। किसी के सिर में दर्द हो रहा है, नाक से ब्लड आ रहा है, नाक बंद हो गया, ऐसे ये देखिए ज़रा, ये है आपका हत्था जोड़ा किस तरह से दिखता है, कैसे इसके पौधे हैं। ये काला हत्था जोड़ा है, है ना, कालो निगुरो कह करके नेपाल में इसको संबोधन करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस दुर्लभ जानकारी को, इस वीडियो को आपके अपने फेसबुक मित्रों में, व्हाट्सएप में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे दीजिए विदा। जय श्री राम।